श्री कृष्ण के ऐसा कहने पर ही भीमसेन ने भगवान का स्मरण करके उठाया और उसको पटक दिया। बार बार गला घोंटा, बार बार मारने की चेष्टा की, पर जरासंध हारने का नाम ही नहीं, मरने का नाम नहीं। अब भीमसेन ने भगवान की तरफ देखा कि ऐसे हम पूरे जीवन लगे रहेंगे तो भी नहीं मरेगा ये, कैसे मरेगा, गला दबा रहे सब कुछ, कुछ उसको फर्क ही नहीं पड़ रहा। तो भगवान श्री कृष्ण ने इशारा किया कि ये दैवी शक्ति से आशीष प्राप्त की हुई है, ये सीधा साधा नहीं है कि ऐसे मर जाएगा मनुष्यों की तरह। एक खोटी बुद्धि वाला मारा तुम्हारे ही हाथ जाएगा। और एक नरकट बेत का उसको लिया, ऐसे चीर करके फेंक दिया। फिर भीमसेन ने उसके पैर पर पैर रख करके उसके दो टुकड़े किए और विपरीत दिशा में फेंक दिया। अब मगधराज का शरीर आकर पुनः नहीं जुड़ा। अब विकट गर्जना विजय की भीमसेन करने लगे, बहुत बड़ा योद्धा। जरासंध का शरीर दो भाग में अलग अलग पड़ा हुआ था, हाहाकार मच गया। जरासंध जब प्राणहीन हुआ तो राजभवन के द्वार पर पटक आए उसके शरीर को। भगवान श्री कृष्ण ने रथ पर बैठकर वहां गए जहां रुद्र देवता को बलि देने के लिए बीस हजार राजाओं को कैद कर रखा था। वहां जाकर के गिरिव्रज में समस्त राजाओं को मुक्त किया। कैद से छूटे हुए राजा भगवान श्री कृष्ण को दर्शन कर रहे नेत्रों से, मानो नेत्रों से रूप का पान कर रहे हैं। फिर हाथ जोड़ करके कहा, प्रभु आप साक्षात भगवान हैं, पुरुषोत्तम हैं। यदि आप हमारी रक्षा न करते हम तो मर ही चुके थे, क्योंकि अब ये आगे चलकर बलि ही देता। नाथ, अंदर से हम आपको ही पुकार रहे थे। ये इन्हीं राजाओं ने प्रार्थना की थी, कृष्णाय वासुदेवाय हरये परमात्मने प्रणतः क्लेश नाशाय गोविंदाय नमो नमः। अत्यंत भयंकर इस पहाड़ी में कैद करके रात दिन मुझे दुख दिया जाता था। बस हम तो मृत्यु की बाट जो रहे थे। नाथ, अगर बचने का उपाय था तो केवल आप ही थे। हमारे भाग्य खुल गए कि आप कृपा करके आए और हमारी रक्षा की। हम आपके चरणों में पड़े हैं, अब आप आज्ञा कीजिए हम क्या सेवा करें। दुष्कर कार्य भी होगा तो हम सब राजा मिलकर के आपकी आज्ञा का पालन करेंगे। हे हृषिकेश, अब तो हम निर्भय हो गए। भगवान ने कहा, एक ही आज्ञा है, महाराज युधिष्ठिर राजसूय यज्ञ करना चाहते हैं, आप सब पहले अपने राज्यों को जाओ और वहां सबको सुख प्रदान करो, फिर महाराज युधिष्ठिर की राजसूय यज्ञ में सम्मिलित हो। तथास्तु कहकर के राजाओं ने भगवान की आज्ञा स्वीकार की। भगवान ने जरासंध के पुत्र सहदेव को देखा कि वो ब्राह्मणों को, बुजुर्गों को आगे करके कांपता हुआ आया, क्योंकि पिता का वध हो गया है।
सहदेव बोला, हे जनार्दन, हे शरणागत रक्षक, मैं जानता था मेरा पिता पापी और अपराधी है, नाथ आपने बहुत अच्छा किया। और कांप रहा था, मैं आपकी शरण में हूं, बहुत भयभीत हूं, प्रभु मुझे निर्भय कीजिए। मैं अर्जुन और भीमसेन और आपसे अपनी रक्षा चाहता हूं और जैसा आप आदेश करेंगे वैसा जीवन भर मैं वैसे ही करूंगा। भगवान ने कहा बिल्कुल निर्भय हो जाओ, ये राज्य तुम्हारा, सुख समृद्धि तुम्हारी, और जाओ, मेरी आज्ञा है तुम अपने पिता का अंत्येष्टि संस्कार करो, फिर मेरे से बात करो आकर। ऐसा ही किया सहदेव ने, उसको चिता में रखकर जो अंत्येष्टि क्रिया वो प्रसन्नता पूर्वक की। भगवान ने पुनः घोषित किया कि मगध देश का राजा ये जरासंध का पुत्र सहदेव ही होगा, और जो इसकी आज्ञा पर नहीं चलेगा वो मेरे द्वारा दंडनीय होगा, क्योंकि अभी बालक ही थे सहदेव। समस्त महात्माओं से पूजित होकर भगवान श्री कृष्ण इंद्रप्रस्थ पधारे। धर्मराज ने जो सुना कि भगवान श्री कृष्ण अर्जुन भीम आ रहे तो समझ गए विजय श्री प्राप्त हुई है, बड़े आनंदित हुए। धर्मराज ने हर्ष में भरकर भगवान श्री कृष्ण से कहा, हे जनार्दन, मुझे पता था कि जिसे आपका सहारा है वो कभी परास्त नहीं हो सकता। भीमसेन का बल आप हैं, हमारा अभिमान आप हैं। ये जरासंध मारा गया, पूरे विश्व को बड़ा सुख होगा प्रभु, निश्चिंत अब हम राजसूय यज्ञ कर पाएंगे। जरासंध को मारा हुआ जान करके प्रभु श्री कृष्ण, धर्मराज युधिष्ठिर, कुंती, द्रौपदी, सुभद्रा, भीमसेन, अर्जुन, नकुल, सहदेव, धौम्याचार्य और बड़े बड़े आचार्य, इन सब ने राजसूय यज्ञ का अनुष्ठान पक्का, उत्तम तिथि, मुहूर्त, नक्षत्र और विविध प्रकार की सुख सामग्रियों का संचय और पूरे विश्व पर विजय, ये सब निर्णय किया गया। इस तिथि को हो सकता है, इस नक्षत्र को हो सकता है, पर अभी एक कार्य बकाया है, पूरे विश्व पर विजय प्राप्त करनी चाहिए। अर्जुन जी ने कहा, उत्तर दिशा हमसे रही, जितने मित्र राजा हैं उनसे भेंट लेना और जितने शत्रु राजा हैं उनको परास्त करना।
अर्जुन ने उत्तर दिशा में सब राजाओं पे विजय प्राप्त करके बहुत धन धान्य महाराज युधिष्ठिर जी को दिया के भीमसेन ने पूर्व दिशा के राजाओं पर विजय प्राप्त की, सहदेव ने दक्षिण दिशा के राजाओं पर विजय प्राप्त की, नकुल ने पश्चिम दिशा के राजाओं पर विजय प्राप्त की। इसके बाद भगवान श्री कृष्ण ने द्वारिकापुरी से बहुत वैभव इंद्रप्रस्थ मंगाया। अब तो हर्षोल्लास आ गया, पहाड़ के पहाड़ लगे हुए थे रत्न, पूरे विश्व पर विजय प्राप्त की। महाराज युधिष्ठिर ने विधि पूर्वक ब्राह्मणों का स्वागत किया। धौम्याचार्य, द्वैपायन भगवान व्यासदेव जी और सब पूरा परिवार बैठ करके भगवान श्री कृष्ण की तरफ देखकर युधिष्ठिर ने कहा, श्री कृष्ण, आपकी कृपा से, आपके बल से अब कोई भी पृथ्वी पर ऐसा राजा नहीं जो हमें भेंट न दे, अर्थात सब अनुकूल हो गए। इतना धन, इतने पदार्थ हो गए हैं कि हम बहुत काल तक यज्ञ कर सकते हैं, और मैं सब धन वैभव प्रजा और ब्राह्मण और ऋषियों की सेवा में लगाने के लिए ही एकत्रित किया है। अब आप आज्ञा कीजिए। तब भगवान श्री कृष्ण ने राजसूय यज्ञ के गुणों का विस्तार पूर्वक वर्णन करके कहा कि आप सम्राट पद के होने योग्य हैं, आप यज्ञ की दीक्षा लीजिए, हम सब लोग आपके सहयोग में हैं। ये बहुत बड़ी होती है, राजसूय यज्ञ कोई छोटा मोटा राजा नहीं कर सकता। युधिष्ठिर बोले, प्रभु मेरा संकल्प भी आप हैं, मेरी पूर्णता भी आप हैं। ये बहुत बढ़िया बात होती है। महाभागवतों के हृदय का संकल्प भी भगवत स्वरूप होता है, उसकी पूर्णता भी भगवान से ही होती है। मेरी सिद्धि भी आप हैं, मेरी साधना भी आप हैं। ये उत्तम बात। हे ऋषिकेश, जहां आप उपस्थित है वहां साधन सिद्धि सब आप ही होते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने आज्ञा करी, राजसूय यज्ञ के लिए सामग्री जुटाई गई। पांडु कुमार योद्धाओं में श्रेष्ठ सहदेव को और मंत्रियों को भगवान ने आज्ञा की कि जितने भी ब्राह्मण आए हुए हैं उनके अनुसार जो जो सामग्री यज्ञ के लिए चाहिए आप सब वस्तुएं वैसे एकत्रित करें, धौम्याचार्य जी से जांच करा लें। इंद्रसेन, विशोक, अर्जुन का सारथी पुरु, ये मेरा प्रिय करने के लिए सुंदर सुंदर भोग सामग्री की व्यवस्था करेंगे, भोजन अन्न आदि की। जिसकी जो खाने की इच्छा है वही उसको दिया जाए। विभिन्न प्रकार के रस मिष्ठान तैयार कराए जाएं। तो वहां जैसे लड्डू तो पहाड़ के पहाड़ बनाए गए थे, पूरा विश्व आएगा। युधिष्ठिर जी की बात श्री कृष्ण द्वैपायन जी से कि भगवान आपको पता है कि कौन ऋषि कितनी योग्यता धारण करता है, इसलिए आपको ये इस यज्ञ में प्रधान आचार्य और आचार्य रूप में किस ऋषि को कहां वर्ण करना है, ये कार्य आप करें। सत्यवती नंदन भगवान व्यास देव जी ने ब्रह्मा का कार्य संभाला, प्रधान आचार्य का। और आए हुए जितने भी ऋषि मुनि थे, वसुपुत्र पैल, धौम्याचार्य और भी बहुत से ऋषि पधारे हुए थे, जिनके नाम पूरे पेज के पेज लिखे हुए हैं, उनको प्रणाम करके बस इतने ही कह देते हैं। सबको यथा योग्य यज्ञ में जहां जैसे जिस ऋषि की योग्यता के अनुसार वो भगवान व्यास देव जी ने चयन किया। सब राजाओं और ब्राह्मणों को जो निमंत्रण गया था सब भेंट लेकर के पधारे। शीघ्रगामी दूत के द्वारा दूर दूर देश से ब्राह्मण, ब्रह्म ऋषि, राज ऋषि सबको बुलाया गया। महाराज युधिष्ठिर का निमंत्रण पाकर कोई भी ऐसा नहीं था जो पहुंचा ना हो, निमंत्रण गया और आया ना हो, और कोई भी ऐसा नहीं था जो बिना भेंट के आया हो, सब भेंट लाए हुए थे। महाराज युधिष्ठिर ने भीमसेन, द्रोणाचार्य, धृतराष्ट्र, विदुर, कृपाचार्य, दुर्योधन आदि को बुलाने के लिए भीमसेन को भेजा कि तुम जाओ, सबके हाथ जोड़कर पैर छूकर बंदनी है सब, यहां लाओ। नकुल और भीमसेन जाकर हस्तिनापुर में इन सबको प्रार्थना की। अब जब बुलाया जा रहा है तो दुर्योधन आदि को तो आना ही पड़ेगा, भले हृदय में जलन है, जलन तो इतनी कि एसिडिटी की कोई दवा नहीं, इसे ईर्ष्या रूपी एसिडिटी, इतना जलन कि अब राजसूय यज्ञ करने जा रहे हैं, इतना वैभव। पांडु कुमार नकुल हस्तिनापुर में जाकर के बताया कि जरासंध मारा गया, सब राजाओं पर विजय प्राप्त हुई, महाराज युधिष्ठिर राजसूय यज्ञ कर रहे हैं, आपको चरण छूकर निमंत्रण दिया है भीष्म आदि को सब। तत्काल भीष्म जी, द्रोणाचार्य, कृपाचार्य, अश्वत्थामा ये तो प्रसन्न हुए, पर उदास होकर ही सही ये कौरव लोग भी तैयार हुए। धृतराष्ट्र जी को तो जैसा लग रहा होगा केवल भगवान ही जानते हैं कि वो चाहते थे हमारे पुत्रों की उन्नति हो, लेकिन ये तो खांडवप्रस्थ उजड़ा हुआ देश, वहां इंद्रप्रस्थ की रचना, इतना बड़ा राजसूय यज्ञ, उस यज्ञ में रण दुर्मद महापराक्रमी शिशुपाल भी आए हुए थे। बलराम जी, अनिरुद्ध जी, सारण, गद, प्रद्युम्न, शाम्ब, चारुदेश, उन्मुख, निषठ, ये सब वृष्णिवंशी महारथी पधारे हुए थे। पांडु नंदन युधिष्ठिर के राजसूय महायज्ञ में सम्मिलित होने के लिए सब देशों के जब राजा उपस्थित हुए, विस्तार पूर्वक स्वस्ति वाचन प्रारंभ हुआ। मंत्र पाठ, स्तुति, घृत होम, तिल, साकल्य, आहुतियां, ये सब प्रारंभ हुई, जो यज्ञ की प्रक्रिया भगवान व्यास देव जी के द्वारा। जिनको यज्ञ में आचार्यों पद पर दीक्षित किया था, तो दस दस हजार गौएं एक एक मतलब ब्रह्म ऋषि को, और मनोइच्छित रत्न और स्वर्ण मुद्राएं पहले ही भेंट में दी थी, यज्ञ के बाद में तो अलग से। अग्निदेव को महान तृप्ति, देवताओं को बड़ी प्रसन्नता हुई। भीष्म जी ने धर्मराज युधिष्ठिर से कहा कि देखो, राजसूय यज्ञ में कोई भी किसी भी तरह से असंतुष्ट ना होने पावे, ये प्रधान नियम होता है। सबका आदर सत्कार करो। युधिष्ठिर जी ने कहा कि आपकी आज्ञा का अक्षरशः पालन होगा। अब जब पूजा का प्रथम पूजा श्रेष्ठ सिंहासन पर किस ऋषि को विराजमान करके पूजा की जाए इस सभा में, तो भीष्म जी से पूछा गया, वयोवृद्ध थे। महाराज युधिष्ठिर ने हाथ जोड़कर कहा, हमने तो यथोचित सबका आदर किया, अब अग्र पूजा और श्रेष्ठ पूजा सबसे श्रेष्ठ कौन इस सभा में जिसकी की जाए वो आप निश्चित कीजिए। जो सब में महान हो, सबसे श्रेष्ठ हो, विद्या बुद्धि बल तेज में, तो राजसूय यज्ञ में उसकी अग्र पूजा का। पितामह ने थोड़ी देर मौन और शांत रहकर कहा, महापराक्रमी भगवान श्री कृष्ण ही सबसे अग्र पूजा के अधिकारी हैं, ये परम पूजनीय हैं। कुंती नंदन युधिष्ठिर, ये भगवान श्री कृष्ण बल में, तेज में, विद्या में, सब में भगवान व्यास देव जी से भी बढ़ चढ़ करके हैं। जितने भी ऋषि मुनि आप पधारे हैं सबसे बढ़कर। जैसे सूर्य का उदय होते अंधकार नष्ट हो जाता है, ऐसे ही ये जिस सभा में होते हैं वहां प्रकाश ही होता है, आनंद ही होता है। श्री कृष्ण से बढ़कर अग्र पूजा का अधिकारी और कौन हो सकता है? इसलिए हम आज्ञा करते हैं उच्च आसन पर भगवान श्री कृष्ण को विराजमान करके इनकी विधि पूर्वक अग्र पूजा की जाए। सबने, ब्रह्म ऋषियों ने एक शब्द में जय हो जय हो, ऐसा ही होना चाहिए।
शिशुपाल वहां बैठा था, उसने कहा अरे भीष्म तुम्हारी बुद्धि खराब हो गई। वो जो बोल रहा है भगवान की शक्ति से संपन्न भगवत पार्षद है, वो तो उसने द्वेष की लीला ली है, ऐसा कटु बोलता है। शिशुपाल बोला बूढ़े हो गए हो, तुम्हारी बुद्धि काम नहीं कर रही। वो तो बहुत कड़ुआ बोला। <laughs> इसको इस अग्र पूजा का, अरे ये विपरीत आचरण तुम्हारी बुद्धि में कैसे आ गया भीष्म? तुम स्वार्थवश होकर कृष्ण का पूजन कर रहे हो। ये पांडव तो अभी बालक हैं, हम तो समझते थे महाराज युधिष्ठिर धर्मात्मा है, पोल खुल गई, वो तो एकदम विपरीत। हे गंगानंदन भीष्म, अरे इनकी तो स्मरण शक्ति जवाब दे गई, बुद्धि खराब हो गई इनकी, बूढ़े हो गए, इनकी क्या सलाह। कोई धर्मात्मा पुरुष भला मुंह देखी बात करेगा? अरे इतने बड़े बड़े महात्मा आए हैं विश्व के, वो कोई अग्र पूजा के अधिकारी नहीं है, ये अधिकारी है। भगवान श्री कृष्ण हंस रहे हैं, उच्च सिंहासन पर बैठे हुए अग्र पूजा हुई, हंस रहे। और कड़ुआ बोलने की हद, ये ऋत्वज है, आचार्य है, ये ऋषि है, चक्रवर्ती सम्राट है, क्या ये शिशुपाल है, क्या ये? हमें बस इतना जब समझ में आया कि तुम लोग स्वार्थी हो, तुम्हारे काम में सहयोग देता है इसलिए अग्र पूजा कर दी। तो राजसूय यज्ञ में स्वार्थ की पूजा नहीं होती। बहुत कड़वे कड़वे बोल रहा है, मतलब ऐसा। अब उसकी विपरीत भावना है तो वो शिशुपाल ने कहा रण छोड़ के भाग गया था मेरे मित्र जरासंध से युद्ध करने के लिए, नाम भी है भगवान का रण छोड़। भगवान मुस्कुरा रहे शांत भाव से, बहुत सुख मिल रहा होगा अग्र पूजा करा के। <laughs> मतलब पूरी सभा में वो हाँ राजा धीराजाओं की तरह बैठ करके जो पुजवा रहे हो तुम्हें बहुत सुख मिल रहा होगा। देख लिया युधिष्ठिर, तुम्हें देख लिया, भीष्म को भी देख लिया, और इसको तुम बहुत समय से देखते आ रहे हैं प्रभु के लिए, इसको तो बहुत समय से देखते आ रहे हैं। हम्म, तुम समझते हो कुछ है। युधिष्ठिर जी एकदम खड़े हुए शिशुपाल के पास गए, हाथ जोड़ के कहा कि देखो ऐसे शब्द मत बोलो, राजसूय यज्ञ में शांति प्रदान होती है और आप ऐसे वचन बोल रहे हो जो बहुत ही आपका मंगल करने वाले हैं।
भीष्म जी के लिए आपने ऐसे शब्द बोले, अरे वो धर्म तत्व के परम प्रवीण ज्ञाता है, ऐसे शब्द तुम्हें बोलने ही नहीं चाहिए। देखो यहां भरी सभा में बड़े बड़े ऋषियों ने स्वीकार किया है कि श्री कृष्ण अग्र पूजा के अधिकारी हैं। चेदिराज, श्री कृष्ण के यथार्थ स्वरूप को भीष्म जैसे महापुरुष ही जानते हैं, तुम्हें ऐसे शब्द नहीं बोलने चाहिए। भीष्म जी ने कहा, भगवान श्री कृष्ण संपूर्ण जगत में सबसे बढ़कर के हैं। सब ऋषि मुनि महात्मा ब्रह्म जो भी हैं सब इन्हीं के चरणों की उपासना करते हैं। ये अग्र पूजा के अधिकारी नहीं, ये अनुनय विनय के अधिकारी नहीं, तो कौन है? युधिष्ठिर मत समझाओ इसको, ये समझ नहीं पाएगा। अरे योद्धाओं की भुजाओं में जो बल होता है इन्हीं से आता है। भीष्म जी कह रहे हैं प्रभु से ही आता है। कोई सभा में ऐसा नहीं जो विश्व से भूपाल ना आया हो, और कोई भूपाल ऐसा नहीं जो श्री कृष्ण तेज से प्रभावित ना हो। खड़ा होके बोले किसमें इतना बल है कि श्री कृष्ण के सामने सर ऊंचा कर सके। महाबाहु श्री कृष्ण केवल हमारे ही नहीं पूजनी, तीनों लोकों में कोई ऐसा नहीं है जिसके द्वारा ये पूजनी ना हो। ये वृष्णि कुल भूषण परब्रह्म परमात्मा है। ये श्री कृष्ण अपने स्वरूप में प्रतिष्ठित रहते हैं। हम ऐसे नहीं बोल रहे, हमने ज्ञान वृद्ध महात्माओं का संग किया है, बड़े बड़े संतों का संग किया है, और जीवन भर आराधना की उसके अनुभव से कहता हूं, श्री कृष्ण त्रिलोकी में सर्व पूजनीय हैं। जन्म काल से लेकर अभी तक और अनंत काल से लेकर के अभी तक इनकी महिमा ही महिमा प्रकाशित हुई है। चेदिराज, तू क्या समझता मैं किसी कामना से युक्त होकर श्री कृष्ण को अग्र पूजा का अधिकारी साबित किया है? नहीं नहीं, बार बार विचार करके शास्त्र और संतों से सम्मति तभी हमने निर्णय किया है कि श्री कृष्ण ही अग्र पूजा के अधिकारी हैं। इनका यश, इनका शौर्य, इनकी विजय इनके चरणों में लौटती रहती है। तुम इनको क्या समझते हो? गुणों की दृष्टि में कोई वयोवृद्ध ऐसा नहीं है महापुरुष जो इनके गुण का अनुसरण न करता हो। अर्थात कोई कितना भी बड़ा महात्मा हो, श्री कृष्ण के कृपा प्रसाद से ही वो सद्गुणों को प्राप्त होता है। वेद वेदांगों का ज्ञान श्री कृष्ण जैसा किसको होगा, क्योंकि चारों वेद इन्हीं की श्वासों से प्रकट हुए हैं। दान, दक्षता, शास्त्र ज्ञान, शौर्य, लज्जा, कीर्ति, बुद्धि, विनय, श्री, धृति, तुष्टि, पुष्टि, ये सब श्री कृष्ण के अंश में विराजमान है। ये अर्घ पाने योग्य नहीं, अग्र पूजा के योग्य नहीं। तेरी जबान नहीं गलित हो गई ऐसा बोलने पर भीष्म जी ने। अरे ऋत्वज हैं, गुरु हैं, आचार्य हैं, स्नातक हैं, महाराजा हैं, मित्र हैं, प्राण हैं, जीवन हैं श्री कृष्ण। भीष्म जी कह रहे श्री कृष्ण संपूर्ण जगत की उत्पत्ति है, चराचर जगत के पालनहारे हैं, चराचर जगत को लय करने वाले हैं। ये ही अव्यक्त प्रकृति सनातन करता संपूर्ण भूतों के स्वामी भगवान अच्युत श्री कृष्ण से बढ़कर कौन हो सकता है? महतत्व, अहंकार, मन सहित ग्यारह इंद्रिया, आकाश, वायु, तेज, जल, पृथ्वी, जरायु, अंडज, स्वेदज, उद्भिद, ये सब प्राणी इन्हीं के अंश से प्रकट हुए हैं। तुझे क्या बताऊं, तेरी समझ ठीक नहीं है। चंद्रमा, सूर्य, नक्षत्र, ग्रह, दिशा, विदिशा, अग्निहोत्र, गायत्री, राजा, नदी, समुद्र, नक्षत्र, तेजोमय पदार्थ, पर्वतों में मेरु, पक्षियों में गरुड़, देव लोक में इंद्र, सब इन्हीं के अंश से प्रकट है। तू क्या समझता है? जब भीष्म जी ऐसा समझाने लगे, भगवान की बड़ी महिमा का गान, क्योंकि वो परम ज्ञानी है। शिशुपाल बोला, अरे भीष्म, तुम चाहे जितना बोल लो, मुझे पता है तुम्हारी बात पर ना हमारा विश्वास बढ़ता, ना हमें कोई लज्जा आ रही है, क्योंकि समझते हैं तुम ऐसे हो जैसे एक नाव के पीछे दूसरी नाव बांध दी जाए वो चलती रहे, जैसे एक अंधे के पीछे दूसरा अंधा चलता रहे। मैं अंधा नहीं हूं। मूर्ख से मूर्ख मनुष्य भी जानता है कि श्री कृष्ण क्या है। शिशुपाल ने कहा, गाय चराने वाले से बस वही है। तुम बुद्धिमानों में श्रेष्ठ कहते हो समस्त जगत का ईश्वर है, ये तुम्हारे कहने से ईश्वर हो जाएगा? मेरी दृष्टि में तुम सब झूठे हो, तुम सत्य का पालन नहीं करते क्योंकि सत्य को नहीं जानते हो। निश्चय ही तुम्हारी प्रकृति अब अधमता को प्राप्त हो रही है। पांडवजन, हम तो समझते थे तुम धर्मात्मा हो, लेकिन अब इस समय मैं निर्णय कर रहा हूं कि तुम्हारी बुद्धि अधर्म में युक्त हो गई है। शिशुपाल बड़ा कलुआ बोल रहा था, एक एक अक्षर में कटुता थी। भीमसेन दांत पीसते हुए, ओठ चबाते हुए खड़े हुए, वैसे ही विशाल का अब तो और फूल गए क्रोधावेश में, मानो आंखों में खून उतर आया हो। सब राजाओं के देखते देखते खड़े होकर ताल ठोकी, माथे में भ्रकुटी तन गई और दांतों को पीसते हुए उछल करके शिशुपाल के पास पहुंचने की चेष्टा की। भीष्म जी ने रोक दिया।
जैसे महेश्वर ने कार्तिकेय को रोक दिया हो। भीष्म पितामह ने कहा बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, तुम्हें क्रोध करने का अवसर नहीं, शांत हो जाओ। भीष्म जी के पकड़ने पर भगवान श्री कृष्ण के इशारे पर भीम शांत हुए, नहीं तो ऐसा लग रहा था कि राजसूय यज्ञ में अब तो बड़ा कलह युद्ध हो जाएगा। भीमसेन को कुपित देखकर हंसता हुआ शिशुपाल बोला, छोड़ दो भीष्म, छोड़ दो इस भीम को, ये बहुत खाने वाला आज समझेगा कि हमारी मार्ग इसके ऊपर कैसे पड़ेगी। बुद्धिमान कुरुकुल तिलक भीष्म ने भीम से समझा, बिल्कुल नहीं, इस, इस समय इसकी बुद्धि बिगड़ी हुई है, तुम्हारे द्वारा मारा नहीं जा सकता, तुम लोग जानते नहीं हो, ये तुम्हारे द्वारा मारा नहीं जा सकता। तो भीमसेन ने कहा क्यों नहीं मारा जा सकता, बलपूर्वक मारेंगे इसे, नहीं मारा जा सकता। ये दमघोष का पुत्र शिशुपाल जब उत्पन्न हुआ था उस समय इसके तीन आंखें थी, एक बाल में भी थी और एक यहां थी, और चार भुजाएं थी। और जब प्रकट हुआ था तो गधे की तरह जैसे दुर्योधन रो रहा था ना, रो ऐसे ही रेक रहा था। इसके माता पिता सब भय से थर्रा उठे, तीन नेत्र चार भुजाएं और रोने का ध्वनि जो वो गर्दभ की तरह और बड़ी ही भयानक आकृति लग रही थी। पत्नी पुरोहित मंत्री सहित चेदिराज का हृदय बड़ी चिंता में मोहित हुआ। उस समय आकाशवाणी हुई, राजन चिंता मत करो, ये बहुत बलवान और श्री संपन्न होगा तुम्हारा पुत्र, डरो मत, इस पुत्र का पालन करो। इसकी अभी मृत्यु आई नहीं है, इसकी मृत्यु का कारण कोई साधारण शस्त्र नहीं होगा, कोई साधारण राजा इसे मार नहीं सकेगा। आकाशवाणी ऐसा कहकर अंतर्हित हुई तो माता के हृदय में बड़ा स्नेह उमड़ा कि मेरे पुत्र को कौन मार सकता है, ये मुझे अगर पता हो जाए तो मैं बचाने का उपाय कर सकती हूं। तो हाथ जोड़ा और कहा, जिसने आकाशवाणी कही है वो मेरे प्रश्न का उत्तर दे, कौन बनेगा इस पृथ्वी में मेरे पुत्र की मृत्यु का हेतु? तो आकाशवाणी हुई, जिसकी गोद में इसके जाने पर इसकी दोनों भुजाएं कटकर गिर जाएं और तीसरा नेत्र गायब हो जाए, वही उसे मारेगा। आकाशवाणी बंद हो गई। अब तो सब देशों के राजाओं को निमंत्रण किया गया और सब आश्चर्यचकित देखने के लिए आए। चार बांह तीन आंख वाला बालक कैसा होता है, सब देखने के लिए आए। और निमंत्रण भी गया था, और निमंत्रण इसीलिए गया था कि सबकी गोद में डाल के देखेंगे। चेदिराज ने अपने घर पधारे हुए सभी नरेशों का यथायोग्य सत्कार किया और एक एक की गोद में किसी की गोद में जाने पर कोई परिवर्तन नहीं हुआ। बड़ा सुख मिला मां को। अब द्वारिका से भगवान श्री कृष्ण और बलराम भी अपनी बुआ के यहां आए थे, जैसे कुंती बुआ ऐसे ये बुआ। बलराम जी श्री कृष्ण ने प्रणाम आदि किया तो श्रुत श्रुवा नाम था, श्रुतश्रवा, उन्होंने गले लगाया और कैसे हो, अच्छे हैं, तो तुम भी गोद में लो। महादेवी श्रुतश्रवा ने बड़े प्रेम से अपने पुत्र को बलराम की गोद में डाला, कोई परिवर्तन जे ही श्री कृष्ण की गोद में डाला तो दोनों बाहें कट के गिर गई और तीसरी आंख भी धस गई और ऊपर त्वचा हो गई। अब तो भयभीत होकर रो पड़ी और भगवान श्री कृष्ण के चरण पकड़ लिए। तुम हमारे पुत्र के समान हो, हमारे पुत्र की रक्षा करोगे, ऐसा वरदान दो। मैं भीख मांगती हूं अपने पुत्र की जीवन रक्षा की। और देखो हमने सुना है तुम संकट में पड़े हुए प्राणियों की रक्षा करते हो। हे कृष्ण, तुम भय भीत को अभय प्रदान करते हो। आप संबंध के नाते ही सही मुझे वर प्रदान करो, वचन दो। उन्होंने कहा तुम डरो मत, मुझसे कोई भय नहीं। क्या चाहती हो आप? संभव हो या असंभव मैं तुम्हारी आज्ञा का पालन करूंगा, बोलिए आप क्या चाहते हो? तो हे यदुकुल तिलक श्री कृष्ण, मेरे शिशुपाल से अपराध बन जाए तो क्षमा कर देना, मेरा मनोवांछित यही वरदान है। तो उनका बुआ, तुम्हारा पुत्र दोषों के कारण मेरे द्वारा यदि वध योग्य सौ अपराध करेगा, तुम एक अपराध की बात कहते हो, सौ अपराध तक मैं उसे बिल्कुल नहीं मारूंगा, वचन देता हूं। तुम अपने मन में निश्चित कर लो कि एक अपराध नहीं सौ अपराध तक मैं इसे क्षमा करूंगा। उन्होंने सोचा सौ अपराध काहे को करेगा, बड़े प्रसन्न हुए। तो भीष्म जी कहते हैं भीमसेन तुम उच्च को मत, ये तुम्हारे कब्जे में आने वाला नहीं है, इसे मार सकते हैं तो सिर्फ श्री कृष्ण मार सकते हैं, इसलिए शांत भाव।